माकर रासी वालों का आज का रासी फल यणी की 14 जून 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आज के बेडियों की सुरुआत करते हैं लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 14 जून 2020 के पंचांग के बाड़े में आज ति थी है नब में नक्षतर है उत्तरा भाद्र प्थ पक्च है कृस्न पक्च और दिन है रबीवारे आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है 5 बज के 22 मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है 7 बज के 20 मिनट में रितू है ग्रिस्म और आज का दिन काल है 13 घंटे 56 मिनट 26 सेकेंड का महिना है आसाड और आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 22 मिनट एम से 12 बज के 50 मिनट पी एम तक और अशुभकाल सुरू होता है 5 बज के 28 मिनट पी एम से 6 बज के 24 मिनट पी एम तक और राहुकाल सुरू होता है 5 बज के 35 मिनट पी एम से 7 बज के 20 मिनट पी एम तक और दिसासूल है पस्चिम दिसा की ओर तो मित्रों यही था आज का पंचांग इस बीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बीडियो के नीचे ओम स्रे सुर्ज देवाई नम्ह कमेंट कर दें दोस्तों वीडियो के लाश्ट में आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रियास करें सबसे पहला है आपका स्वास्त मित्रों स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान्य है न जयादा बेहतर न जयादा खराब आज के दिन आप में से बहुत से लोग बाहर घूमने जाएंगे पार्टी करेंगे मौज मस्ती करेंगे आप ये सब करें इन कार्जों के लि क्यूंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका श्वास्त खराब हो जाएगा आज के दिन अगर आपके धन शंपत्ती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका समय ज्यादा अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन अपने खर्चे पर आपको कंट्रोल करना होगा क्यूंकि अगर आप आज के दिन पैसे का महत्तो नहीं देते हो तो आपके पास पैसे ज्यादा मात्रा में नहीं रहने वाले हैं इसके बाद है आपका पाडिवाडिक जीबन, पाडिवाडिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय बहुत ही ज्यादा बेहतर और शांदार रहेगा आज के दिन आपके घरपडिवार के लगभग शभी लोग आपका साथ रेंगे और इसी वजह से पाडिवाडिक जीवन बेहतर रहेगा घरपडिवार का माहौल शांदार रहेगा इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध मित्रों प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से भी आपका समय सही रहने वाला है आप में से बहुत से लोग आज के दिन अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से मिलेंगे लेकिन दोस्तों आज के दिन अगर अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका से आप मिलते हो तो मिलते वक्त अपने प्रेमिके भावनाओं का आप कदर करें अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपका प्रेम शंबंध कमजोर हो जाएगा इसके बाद बाद करते हैं आपके कामकाज के बाड़े में तो कामकाज के दृष्टी कों से आपका समय सामाननी है नजयादा बेहतर नजयादा खराबे आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े च्छेतर में आप लापड़वाही बिलकुल भी न करें आज के दिन से अगर आप नए काम की सुरुवात करना चाहते हैं तो सुरुवात करने से पहले उस काम के बाड़े में आप सारी बाते जान लें उस काम की अच्छाई उस काम की बुराई सारी बाते जानने के बाद हैं उस काम की ओर आप आगे बढ़ें आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली रंग है नारंगी और सुनहरा भाग्यशाली अंग है आपके लिए छे यनिके सिक्स दोस्तों आज के दिन अपने शमय को बेहतर और शांदार बनाने के लिए आप अशनान ध्यान करने के बाद भगबान सुर्ज को तामबे के पात्र से अर्ग दें अर्ग देने के बाद आप उनकी पूजा करें आपका शमय शांदार हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं और वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद